Hello friends, welcome to our new video of Jet Airways. तो फ्रेंड्स लास्ट वन मंथ में जो JET AIRWAYS में हमें जंप देखने को मिली थी एटी रुपीज़ से नाइन्टी एट रुपीज़ की, जो कि ऑलमोस्ट मोर देन 20% का उछाल था। क्या रीजंस थे उसके पीछे वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हमारे वीडियो में, लेकिन आज के इस सेशन में हम क्विकली वो चीज़ें देखेंगे कि किस वजह से इतनी अच्छी रैली JET AIRWAYS में आई है, इससे रिलेटेड क्या अच्छा बाइंग प्राइस हो सकता है जो 2022 में हमें बहुत अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है, तो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। आपको सिर्फ एक सेकंड लगता है आपके लाइफ के टाइम का मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन इससे मुझे बहुत बड़ी हेल्प होती है और आपको भी जो है ऑन टाइम बहुत अच्छे अच्छे और इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहते हैं। So friends please subscribe, thank you friends in advance. और जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो पहला इंपॉर्टेंट अपडेट जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। आप बिल्कुल जो है इस वीडियो को पूरा देखने के बाद जिस बाइंग प्राइस के बारे में हम डिस्कस करेंगे उस बाइंग प्राइस पे अगर JET AIRWAYS को बाय करते हो तो आप अच्छा खासा मुनाफा 2022 में कमा सकते हो। तो friends, will commence ops of 6 aircraft hiring underway most senior positions filled. इसका मतलब JET AIRWAYS में जो है मोस्टली सारी हायरिंग जो है उनकी हो चुकी है और जो most of the senior positions लगते हैं, अ, एयर, एयरवेज के लिए या जो भी एविएशन बिजनेस है उसके लिए उनकी पोजीशन मोस्टली फिल हो चुकी है और 6 एयरक्राफ्ट के साथ जो है स्टार्ट करने जा रहा है JET AIRWAYS 2022 के बिगिनिंग में जो है उनकी सर्विसेज फिर से। तो ये नए ओनर्स का डिसीजन है, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है फ्रेंड्स। 2022 का बिगिनिंग फर्स्ट क्वार्टर मार्च हो सकता है या उसके बाद अप्रैल मई फेब, इस टाइम पे किसी भी टाइम पे जो है JET AIRWAYS की सर्विसेज जो है चालू होने वाली है। और उससे पहले डेफिनेटली फ्रेंड्स एक बाइंग पोजीशन बनता है, क्योंकि जब सर्विसेज चालू हो जाएगी नए ओनर्स की तरफ से तो फ्रेंड्स डेफिनेटली शेयर में बहुत अच्छा उछाल आने वाला है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर इतना सारा पैसा लगा के कोई बायर्स JET AIRWAYS जैसी दिवालिया कंपनी को बाय करता है, it means उनके पास कुछ प्लान्स है जो वो एग्जीक्यूट करना चाहेंगे जल्द से जल्द और कंपनी को जो है प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बनाना चाहेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डेफिनेटली जो है अच्छा खासा मुनाफा हम कमा सकते हैं 2022 में, ये पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट फ्रेंड्स, ऑलरेडी जो है नए ओनर्स बहुत अच्छा खासा पैसा लगा चुके थे JET AIRWAYS में, लेकिन वो अभी भी इंटरेस्टेड है कि वो और पैसा लगाए। तो उसी का मतलब यहाँ पे देख सकते हो आप, इस न्यूज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, डेढ़ हज़ार करोड़ का जो है फर्स्ट जो है फेज में वो और इन्वेस्टमेंट करने वाला है, जिससे जो JET AIRWAYS की सर्विसेज है उनमें जो है इसको बूस्ट मिलेगा। तो डेढ़ हज़ार करोड़ का उन्होंने डिसीजन लिया है नए जो ओनर्स है उन्होंने कि हम डेढ़ हज़ार करोड़ अभी इन्वेस्ट करेंगे। ये भी पॉजिटिव अपडेट था बहुत ज़्यादा। और उसके बाद जो है ये डेढ़ हज़ार करोड़ के अलावा क्या अपडेट है इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पे देखिए आप, ready to infuse funds into Jet Jalan Carlock. तो फ्रेंड्स नए ओनर क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, वो रेडी है और भी ज़्यादा फंड्स जो है इन्फ्यूज़ करने में JET AIRWAYS के, और जैसे जैसे फेजेस कंप्लीट होती है। तो इसका मतलब JET AIRWAYS ऑलरेडी डेढ़ हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर चुका है, उसके बाद वो और फेजेस में जो है इंस्टॉल, जो फेजेस रहेगी अलग-अलग डेवलपमेंट की, उसके अंडर जो है वो पैसा इन्वेस्ट करते जाएंगे। तो और एक बड़ा अपडेट है फ्रेंड्स जो यहाँ पे मुझे किसी रिपोर्ट में मिला नहीं, लेकिन मैंने एक रिपोर्ट के थ्रू गो थ्रू किया था, तो ऑलमोस्ट हंड्रेड एयरप्लेन्स के साथ जो है JET AIRWAYS का प्लान है आने वाले दो से तीन सालों में वो जो है उनकी सर्विसेज फुल्ली तरीके से जो है रिस्टोर करेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। अभी बाइंग पोजीशन के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स, लास्ट वन मंथ की अगर हम बात करेंगे तो एटी रुपीज़ का लो था इसका, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि eighty eight point seventy five rupees तक अभी है ये शेयर। तो फ्रेंड्स मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे वन ईयर का चार्ट देखते हैं हम, यहाँ पे सिक्सटी फाइव इसका लो है। तो फ्रेंड्स एनीथिंग बिटवीन सिक्सटी फाइव to seventy या सेवेंटी फाइव ये पहला जो बाय है वो करने के लिए अच्छा प्राइस रह सकता है। अगर ये सेवेंटी रुपीज़ तक आता है या, अ, सेवेंटी फाइव तक आता है तो वहाँ पे अगर हम एक पोजीशन बाय करते हैं और अगर उस पोजीशन के ऊपर जो है वो सस्टेन करता है, वहाँ से आगे बढ़ता है, तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें मिलेगा। लेकिन अगर वो सेवेंटी फाइव या सेवेंटी से नीचे आता है तो हमें और एक अच्छा पोजीशन बाय करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स रेगुलर आप अगर मेरे व्यूअर हो तो मेरा एक फार्मूला रहता है सिंपल, अगर मैं डिसाइड करता हूँ मुझे एक पर्टिकुलर कंपनी में दस हज़ार डालने हैं तो मैं उसको फेजेस में डालता हूँ। अगर मुझे पता है कि यहाँ से नीचे में भी आ सकता है, अगर मेरा एनालिसिस कहता है कि नीचे आ भी सकता है, ऊपर भी जा सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए तो डेफिनेटली ये बहुत ऊपर तक जाएगा। आप सेवेंटी को बाय करो या सेवेंटी फाइव को बाय करो या एटी को बाय करो, लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर बहुत अच्छा है, क्योंकि जैसे जैसे सर्विसेज चालू हो जाएगी ये आगे बढ़ता जाएगा। क्योंकि इसका ऑल टाइम मैक्स अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट तेरह सौ रुपये है। पाँच ईयर का भी अगर हम चार्ट उठा के देखें तो नियर बाय आठ सौ इसका प्राइस है। तो अच्छा खासा पोटेंशियल है इस पर्टिकुलर शेयर में। अगर सर्विसेज अच्छी रिज्यूम होती है तो हमें ये प्राइजेस टच करता हुआ भी ये शेयर दिख सकता है। तो फ्रेंड्स <clears throat> जो फॉर्मूला मैं बोल रहा था, मैं एक पोजीशन डिसाइड करता हूँ एनालिसिस के बाद, उस पोजीशन पे मैं मेरा सपोज टेन थाउजेंड मुझे इन्वेस्ट करना है तो मैं वहाँ पे फोर थाउजेंड या थ्री थाउजेंड इन्वेस्ट करता हूँ। अगर वहाँ से आगे बढ़ता हुआ ही दिखता है शेयर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के साथ, तो फिर मैं एक नई बाइंग पोजीशन लेता हूँ अगर नीचे नहीं आएगा। लेकिन अगर नीचे आता है तो फिर भी मैं फर्स्ट स्टेप और तीन हज़ार लगाऊंगा, और फिर अगर एक ऐस-, ऐसे लेवल पे आता है जहाँ पे हमें पता है कि ये स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट है और यहाँ से नीचे नहीं जा सकता ये शेयर, तो वहाँ पे मैं मेरा बाकी का इन्वेस्टमेंट कर देता हूँ। तो उससे क्या होता है, एक अच्छा खासा स्क्वायर ऑफ पोजीशन बन जाता है आपका, और आपको उससे जब इस पर्टिकुलर शेयर में उछाल आए-, आएगा तो आपको जो है अच्छा खासा मुनाफा वहाँ पे मिलेगा। लेकिन दो हज़ार बाईस में फ्रेंड्स ये शेयर डेफिनेटली बहुत अच्छे रिटर्न देने वाला है, ये चीज़ आप याद रखिए और उसके हिसाब से ही आपका एनालिसिस करके इसमें पोजीशन करना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स JET AIRWAYS के बारे में उनकी सर्विसेज चालू होने तक सारे अपडेट्स आपको मेरे चैनल के थ्रू मिलते रहेंगे। सो फ्रेंड्स फिर से मैं रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल ताकि आपको ऑन टाइम इन्फॉर्मेशन मिले। Thank you.